Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 29th of May 2021. तो गाइज आज है तारीख 29 मई 2021 और है सैटरडे। आज के तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। नाउ अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। और ये है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर मुझे फॉलो कर लेना और अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं मुझसे यहाँ पर आप लोग पूछ सकते हो। इसका लिंक भी अगेन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। नाउ आते हैं आर्टिकल नंबर वन की तरफ, लेकिन इस आर्टिकल को डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो हमारा Daily Current Affairs का वीडियो है, यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करते हैं उसके इनफ डिटेल के साथ में। साथ ही साथ ये जो वीडियो है ये हमारा यूपीएससी के लिए तो इंपॉर्टेंट हो ही जाता है और भी वेरियस एग्जाम्स के लिए भी डेफिनेटली ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नाउ पहले आर्टिकल में बात करी गई है गोल्डन वीज़ा सिस्टम के बारे में। तो देखो यूएई ऐसा ये सिस्टम लेकर आया है और हुआ क्या है, ये पहली बार हुआ है कि जो हमारे इंडिया के बॉलीवुड एक्टर हैं संजय दत्त, इनको ये गोल्डन वीज़ा दिया गया है यूएई के सरकार के द्वारा। Now discuss करेंगे ये गोल्डन वीज़ा क्या होता है और यूएई ने इसको क्यों दिया है, क्या ज़रूरत पड़ गई है ऐसा काम करने की, ये सब कुछ हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये होने वाला है। तो आप देख पाओगे इस तरीके की पिक्चर आप लोगों को कल ज़रूर देखने को मिली होगी। काफ़ी सारे न्यूज़ जो हैं इसी टॉपिक के ऊपर लगातार कवर करे गए थे। नाउ ये जो गोल्डन वीज़ा का सिस्टम है ये यूएई साल 2019 में ही लेकर आ चुका था। नाउ देखो गोल्डन वीज़ा का सिस्टम लाने का एक ही मकसद है, वो क्या है, लॉन्ग टर्म रेजिडेंस वीज़ा देना। मतलब एक तरीके से गोल्डन वीज़ा को हम लोग लॉन्ग टर्म रेजिडेंस वीज़ा बोलते हैं। जैसा कि अभी नॉर्मल जो वीज़ा होता है उसमें दो साल तीन साल की वैलिडिटी होती है, ठीक है, उसके लिए जा सकते हो। नाउ यहाँ पे जो गोल्डन वीज़ा सिस्टम है ये ऑफर करता है जो लॉन्ग टर्म रेजिडेंसी है, लगभग पाँच और दस साल तक की रेजिडेंसी ये देता है। और कौन कौन से ग्रुप्स के लिए, खासकर जो इन्वेस्टर्स हैं या फिर एंटरप्रेन्योर हैं, इंडिविजुअल्स हैं जिनके पास काफ़ी अलग जो है टैलेंट है, या फिर रिसर्चर्स हो गए, मेडिकल प्रोफेशनल्स हो गए, यानी कि ऐसे लोग जो कि दूसरे कंट्री के लिए भी कंट्रीब्यूट करें, उनकी कंट्री के लिए भी एक इकॉनमी जनरेट करें, तो ऐसे लोगों के लिए यहाँ पर ये गोल्डन वीज़ा देने की बात करी गई है। ओके, नाउ अब आप सोचोगे तो फिर संजय दत्त क्या करेंगे, संजय दत्त कैसे यूएई की इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, क्या जाकर वहां पर वो पिक्चर बनाएंगे? तो ऐसा तो यहाँ पर नहीं है। देखो संजय दत्त को इसलिए दिया गया है ताकि प्रमोट किया जा सके कि हाँ ये गोल्डन वीज़ा दिया जा रहा है, क्योंकि संजय दत्त एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। अब देखो कल आपने देखा होगा इंडिया के सारे न्यूज़पेपर में इस खबर को छाप दिया गया है, मतलब सब जगह पर लगभग पता चल जाएगा कि हाँ ये गोल्डन वीज़ा सिस्टम का भी एक तरीका है यूएई के अंदर, जो कि हम लोग लॉन्ग टर्म रेजिडेंसी ले सकते हैं। अभी तक हम लोग यूएसए के अंदर यानी अमेरिका के अंदर लॉन्ग टर्म रेजिडेंसी लेते हैं, अब यहाँ पर लोग यूएई की भी लेना चालू कर देंगे, जो कि एक्सपर्ट्स होंगे अपनी फील्ड में और यूएई के लिए कुछ करके दिखाएं। ऐसा क्यों? क्योंकि यूएई को अपने फ्यूचर की टेंशन होने लगी है। देखो एक बात तो बिल्कुल साबित है, एक तरीके से फैक्ट है बिल्कुल, यूएई के अंदर आज के टाइम पर आपको ऑयल देखने को मिलेगा, बेसिकली जो क्रूड ऑयल है वो कच्चा तेल। जिस दिन ये तेल खत्म हुआ ना, उस दिन सब सड़क पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर उन्हें पता है कि ये सिचुएशन क्या हो रही है आज के टाइम पर तेल की, और ऐसा टाइम आना ही है, चाहे वो 20, 30, 40 साल बाद आए, लेकिन टाइम वो ज़रूर आएगा। तो अपने फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए यहाँ पर ये लोग ऐसा काम कर रहे हैं। अलग अलग कंट्रीज से इन्वेस्टर्स, जो भी यहाँ पे मेडिकल रिसर्चर्स, जो भी प्रोफेशनल्स हैं, उन लोगों को बुलाया जाए और वो यूएई के लिए काम करें, उनकी इकॉनमी में कॉन्ट्रीब्यूट किया जाए। ओके, तो उसलिए यहाँ पर ये गोल्डन वीज़ा का सिस्टम लाया गया है और 10 साल की रेजिडेंसी यहाँ पर दे रहे हैं, मैंने आपको बताया। एलिजिबल कौन कौन होंगे ये भी हम लोगों ने देख लिया। जो भी डॉक्टरेट डिग्रीज वाले होंगे, medical doctor, computer electronics, programming, electrical, biotechnological engineers, साथ ही साथ जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक्सपर्ट्स होंगे, एपिडेमोलॉजीज या फिर हाई स्कूल स्टूडेंट्स, लेकिन वो स्टूडेंट्स जो कि बिल्कुल टॉप रैंक के होंगे अपनी कंट्री के अंदर, ठीक है। यहाँ पर ये सारी चीज़ें लाई गई थी, ये 2019 में आइडिया लाया गया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो चेंजेस हैं ये धीरे धीरे फर्स्ट दिसंबर 2020 से ये चेंजेस होने स्टार्ट हो गए थे। नाउ ये जो मैप है इसको हमें पहले देख लेना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं, अब देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे मैप कहाँ पर है, तो ये इंडिया का मैप है। इंडिया के कंपैरिजन में आपको अरब देशों में देखने को मिलेगा ये यूनाइटेड अरब एमिरेट, ठीक है। अब ये जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, यहाँ पे आपको दो पॉपुलर जगह देखने को मिलेंगे, आपको मालूम होगा अबू धाबी एक सबसे बड़ा शहर, उसके बाद दुबई सबसे पॉपुलर शहर, ठीक है। ये आपको दोनों यूएई के अंदर देखने को मिल जाएंगे। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कि ऐसे क्या ज़रूरत पड़ गई है यूएई को ये कदम उठाने की, यानी कि क्यों यूएई ने ऐसा कदम उठाया है गोल्डन वीज़ा देने के लिए, तो मैंने आपको बताया कि आज के टाइम पर देख पाओगे कोविड नाइन्टीन ने तो वैसे ही कमर तोड़ दी है पूरे दुनिया की, सबकी इकॉनमी पूरी तरह से पिट चुकी है। और उसके बाद यूएई की बात करें तो इनकी तो इकोनॉमी ही ऑयल के प्राइसेस पर डिपेंड है भाई। अभी ऑयल के प्राइसेस लो होते हुए नजर आ रहे हैं। अब क्या है, इनको अपने फ्यूचर को सिक्योर करना पड़ेगा, क्योंकि इनको मालूम है आने वाले टाइम पे डेफिनेटली इनको दिक्कत होने वाली है, जो भी ऑयल के ऊपर कंट्रीज पूरी तरह से डिपेंडेंट है। ओके, तो उसी की वजह से क्या कर रहे हैं ये लोग, अट्रैक्ट कर रहे हैं अपनी कंट्री में जितने भी टैलेंटेड प्रोफेशनल्स हैं उनको, जो कि अलग अलग फील्ड्स में काफ़ी परफेक्ट हैं, जैसे कि इनोवेशंस में, क्रिएटिविटी, जो उनके उनकी कंट्री के लिए कुछ करके देंगे। ओके, जो ब्राइटेस्ट माइंड्स है दुनिया के, उनको ये खोज रहे हैं। यहाँ पे ये हम कह नहीं रहे कि इंडिया से ही बुलाया जाएगा, और भी कंट्रीज़ के लिए यहाँ पर ये गोल्डन वीज़ा अपॉर्चुनिटी मिलेगी। ओके, नाउ यहाँ पे इंडिया के लिए क्या सिग्निफिकेंस होगा उसको अगर हम देखें तो बहुत सारे इंडियन प्रोफेशनल्स होंगे, बिजनेसमैन होंगे, जिनको अट्रैक्ट किया जाएगा इस गोल्डन वीज़ा सिस्टम के थ्रू। और जो इंडिया यूएई के रिलेशनशिप्स हैं ये भी काफ़ी हद तक इंक्रीज़ होते हुए हम लोगों को नज़र आएंगे, ठीक है। अगर हम बात करें आज के टाइम पर भी बहुत सारे लोग जो हैं, बहुत सारी पॉपुलेशन रहती है यूएई के अंदर जो कि इंडिया की है।
ठीक है, अब यहाँ पर यही सारी चीज़ें बताई गई हैं कि अब आने वाले टाइम पे किस तरीके से हम लोग चीज़ों को इंप्रूव करेंगे, वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। ये था हमारा पहला कंप्लीट आर्टिकल। आई होप आपको सारे एस्पेक्ट्स इसके क्लियर हो गए होंगे। जो भी आप क्वेश्चन बनेगा हम लोग उसको ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। तो इसी तरीके से हम लोग हर आर्टिकल को इनफ डिटेल्स के साथ कवर करेंगे कि आपसे उस आर्टिकल के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन आए आप फटाक से सॉल्व कर दो। नाउ ये जो सेकेंड आर्टिकल है, अगेन आजकल के टाइम का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो इस इशू को मैं समझाता हूँ। ये आप पिक्चर देख रहे हो इस पर्सन का, इस बंदे का नाम है मेहुल चौकसी। सुना होगा आपने नाम, ये पिछले दो तीन दिनों में बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है। कल के मैंने द हिंदू वाले वीडियो के अंदर भी ये पूरा का पूरा इशू समझाया था। तो ये जो मेहुल चौकसी है, अब क्या करा है इसने, कर दिया है बैंक फ्रॉड, यानी कि हमारे कंट्री के साथ बैंक के साथ फ्रॉड किया है। ऑब्वियस सी बात है, जैसे कि नीरव मोदी वगैरह इन लोगों ने किया था। ठीक है, पीएनबी के साथ यहाँ पे मिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो है लोन लेकर भागे। फिर उसके बाद क्या करा, जब यहाँ पे क्या हुआ, लोन वगैरह लेके भागा ये इंसान, तो इसने तो एंटीगुआ की क्या ले ली थी, सिटीजनशिप, मतलब ये सिटीजन जाके बन चुका था एंटीगुआ का। ठीक है, कब, 2018 में। लेकिन अभी यहाँ पर क्या कर दिया गया है, देखो हमारे हाथ लग नहीं रहा था क्योंकि ये पहुंचा हुआ है बाहर। अब यहाँ पे पकड़ लिया गया है इसको, और यहाँ पे किस कहाँ पर पकड़ा गया है, डोमिनिका में। तो आपको ध्यान रखना है मेहुल चौकसी को अरेस्ट किया गया है डोमिनिका के अंदर। तो डोमिनिका इंपॉर्टेंट प्लेस हो जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि अभी रिसेंटली डोमिनिका न्यूज़ के अंदर था, वो एक कौन सा नेशन है, तो आप बता देना वो एक कैरिबियन नेशन है, क्योंकि वो कैरिबियन सी पे पड़ता है, एक आइलैंड नेशन है। ओके, उसी के साथ एंटीगुआ, एंटीगुआ भी जस्ट पास में ही है। नाउ क्वेश्चन ये है भाई, हमने यहाँ पर देखा यहाँ से बैठे बैठे किस तरीके से अरेस्ट कर लिया गया, ऐसे कैसे अरेस्ट हो गया डोमिनिका के अंदर, कैसे अरेस्ट हो सकता है इंसान? ठीक है, हम यहाँ पर इंडिया जो है यहाँ पे अरेस्ट करवा लिया, अब यहाँ पे जल्दी से इंडिया में भी लाया जाएगा इंसान, कैसे? वो यहाँ पर एक सिस्टम है इंटरपोल का। ठीक है, ये इंटरपोल क्या होता है, कैसे वर्क करता है, इंडिया इसका मेंबर है, ठीक है, कब से मेंबर है, ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अलग अलग नोटिस भी होते हैं। तो इंटरपोल के अंदर येलो नोटिस को इशू किया गया है और इस येलो नोटिस के अगेंस्ट में जो है इस बंदे को अरेस्ट किया गया है। येलो नोटिस क्या होता है आगे हम लोग सब चर्चा करने वाले हैं, सब एस्पेक्ट्स में यहाँ पे क्लियर करूंगा, डोंट वरी। यहाँ पर आप देख पाओगे, पहले तो हम लोग डोमिनिका को देख लेते हैं। ये है इंडिया का मैप। इंडिया के कंपैरिजन में आप देख पाओगे यहाँ पर ये जो रेड कलर का टैग है यही है डोमिनिका। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जूम नहीं करा क्योंकि अगर मैं इसको जूम करता तो ये मैप थोड़ा सा पीछे खिसक जाता, इंडिया का मैप कट जाता, इस वजह से मैं नहीं चाहता था यहाँ पर जूम करना। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये वाला जो एरिया है ये डोमिनिका है। अब जो है इसके ज़रा सा पास में ही आगे जाकर आपको ये एंटीगुआ देखने को मिलेगा, जहाँ की मेहुल चौकसी ने सिटीजनशिप ले रखी है। ओके, नाउ यहाँ पे मैंने बोला कि ये जो नेशन है ये कैरिबियन नेशन है। ये कैरिबियन नेशन क्यों है? क्योंकि ये कैरिबियन सी में पड़ते हैं, साथ ही साथ ये आइलैंड नेशन है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है।
छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा इसमें आप देख पाओगे, ज़्यादा दिमाग मारने की ज़रूरत है नहीं। तो अभी मैंने जो आइलैंड दिखाया था ना, अगर हम उसको जूम करके देखें तो वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको ये डोमिनिका देखने को मिल जाएगा। डोमिनिका की कैपिटल है रोजियो। ओके, ये कैरिबियन सी के अंदर देखने को मिलेगा, एक आइलैंड नेशन है। कंप्लीट। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगेन उसी चीज़ के बारे में बताया गया है, एक कैरिबियन आप कह सकते हो कैरिबियन सी के अंदर आइलैंड कंट्री है, रोजियो उसकी कैपिटल है, इसको हम लोग कह सकते हैं कैरिबियन नेशन कह सकते हैं, ठीक है। उसी के बाद वही सारी चीज़ें बार बार एक्सप्लेन करी गई हैं, तो हम लोग इसको ईजिली स्किप कर सकते हैं। नाउ क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि अब देखो इस बंदे को अरेस्ट करा गया कैसे? इंटरपोल के थ्रू। तो ये इंटरपोल क्या है? इंटरपोल एक छोटी सी और काफ़ी बेहतरीन ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, इसका नाम है। ये एक नेटवर्क है जिसके अंदर पूरी 192 नहीं, आज के टाइम पर 194 कंट्रीज, पूरे 194 मेंबर हैं। आप कह सकते हो सारी कंट्रीज हैं दुनिया की, साथ में इंडिया भी इसका मेंबर है। ध्यान रखना इंडिया इंटरपोल का मेंबर है। नाउ ये जो एजेंसी है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा? फ्रांस के अंदर एक जगह है लियोन, वहां पर इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये इंडिया का मैप हो गया, इंडिया के कंपैरिजन में आपको फ्रांस यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहीं पर जो ये रेड वाला टैग है यहीं पर ये आपको लियोन देखने को मिल जाएगा, वहीं पर ये इंटरपोल का हेडक्वार्टर लोकेटेड है। इंटरपोल को एस्टेब्लिश कब करा गया था? 1923 में, और इसकी वेबसाइट ये बोलती है कि इनका इंटरपोल का मेन काम क्या है, इनका मेजर रोल यह है कि दुनिया भर में सारे पुलिस वालों को एक तरीके से कोऑपरेट करके चलना, सारे पुलिस वाले जो है एक तरीके से पूरे दुनिया भर में साथ में मिलकर काम करें ताकि दुनिया को हम लोग एक सेफेस्ट प्लेस बचा बन, बना सकें इन लोगों से। जैसे कि आज के टाइम पर मेहुल चौकसी वाला केस देखने को मिला, नीरव मोदी वाला केस देखने को मिला, तो इन लोगों से बचा सकें, तो उसके लिए यहाँ पर ये इंटरपोल को लाया गया है। ओके, ये ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि आप कह सकते हो पूरा दुनिया भर में सारी कंट्रीज कोऑपरेट करके काम करती हैं यहाँ पर, और क्राइम के अगेंस्ट फाइट करने की पूरी यहाँ पर कोशिश रहती है। नाउ क्वेश्चन ये है, इंडिया इसका मेंबर है तो इंडिया कब इसका मेंबर बना था, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। इंटरपोल का मेंबर इंडिया है कम से कम 1956 से, जैसे कि और भी बहुत सारे मेंबर नेशंस हैं। इंडिया क्या करता है, इंडिया ने मेंटेन कर रखा है एक नेशनल सेंट्रल ब्यूरो, यानी कि नेशनल सेंट्रल ब्यूरो के थ्रू ही हम लोग कोऑपरेट करते हैं, जो आज के टाइम पर हमारी कंट्री में डोमेस्टिक लॉ इन्फोर्समेंट है, साथ ही साथ जो इंटरनेशनल लेवल पर पुलिस कम्युनिटी है, तो इन दोनों के बीच में जो कॉपरेशन है वो नेशनल सेंट्रल ब्यूरो की तरफ थ्रू ही यहाँ पे किया जाता है, तभी तो जाकर हम ये स्टेप उठवाते हैं। यहाँ पे होता क्या है, जो इंटरपोल का हेडक्वार्टर है वहाँ पे हम लोग बोलते हैं किसी भी कंट्री को अगर मालूम है कि हाँ कोई भी आप कह सकते हो सारे मेंबर नेशंस यहाँ पे इसके मेंबर हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, इंटरपोल में जाकर आप बता दो कि हाँ इस बंदे को देखना है, ये बंदा यहाँ पर है, ठीक है। तो ऐसा ही हम लोग यहाँ पर कंट्रीज जो है मैसेज छोड़ती हैं, तब ये इंटरपोल दूसरी कंट्री को पहुँचाता है मैसेज, फिर जाकर उस कंट्री के अंदर ये सारे स्टेप्स उठाए जाते हैं। तो इस तरीके से ये ओवरऑल सिस्टम चलता है।
नाउ ये जो नेशनल सेंट्रल ब्यूरो है, ये आज के टाइम पर एक कॉन्ट्रैक्ट पॉइंट कह सकते हो आप इंटरपोल का। इंडिया जो है इसमें कोलेबरेट कर चुका है इंटरपोल से। अब यहाँ पे हम लोग कोलेबरेट कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, क्योंकि हम लोगों को ये क्राइम हो गया या फिर वाइल्ड लाइफ ट्रैफिकिंग हो गया, पोचिंग हो गया, फेक मेडिसिन हो गई, तो इस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो उसके लिए हम लोग ये कोऑपरेशन करके चलते हैं। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें इंटरपोल बेसिकली करता क्या है, तो इंटरपोल क्या करता है, जो पुलिस है पूरे दुनिया भर में उनको एक तरीके से कनेक्ट करता है, ठीक है। हालांकि किसी कंट्री के डिप्लोमेटिक रिलेशंस हों दूसरी कंट्री के साथ या ना हो, लेकिन फिर भी इंटरपोल का मेन काम यह है कि दोनों कंट्रीज़ के बीच के जो पुलिस वाले लोग हैं उन दोनों के बीच में एक कनेक्शन बनाना और उन दोनों को कनेक्ट करना, ताकि अगर कोई ऐसी क्रिमिनल वाली चीज़ें देखने को मिलती हैं तो आपस में मिलकर काम किया जा सके। अगर इस कंट्री से कोई भागा है वहाँ पर तो उसको पकड़ा जा सके, इस कंट्री से भागा है दूसरी कंट्री में तो उसको पकड़ा जा सके। ओके, तो आपस में जो नॉलेजिंग वगैरह है उसको शेयर करना, उस इन्फॉर्मेशन शेयर करना, तो उसके लिए यहाँ पर ये वर्क करता है। नाउ ये आप कह सकते हो कि यहाँ पर आपको कलर कोड नोटिस देखने को मिलेंगे। येलो कलर का नोटिस होता है, जो है ब्लू कलर का नोटिस होता है। ये नोटिस कैसे कैसे होते हैं आगे आपको मैं दिखाता हूँ। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें तो इंटरपोल जो है इसके अंदर कोई एनफोर्समेंट पावर नहीं है, ये अरेस्ट नहीं कर सकता। लेकिन अरेस्ट ये इंटरपोल नहीं कर सकता, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे होता क्या है, कोई भी मेंबर है, जैसे इंडिया है, इंडिया क्या करेगा, इंडिया को अभी यहाँ पर मेहुल चौकसी चाहिए, उसे पता है कहाँ पर है, इंडिया पहुंच जाएगा इंटरपोल के हेडक्वार्टर, इंटर, इंटरपोल के हेडक्वार्टर में रिक्वेस्ट करेंगे हम लोग, ठीक है, वहाँ पर, और फिर इंटरपोल क्या करेगा, वो दूसरी कंट्री में वो चीज़ भेज देगा, ठीक है। जैसे डोमिनिका के अंदर है तो डोमिनिका के अंदर ये चीज़ भेजी गई, नाउ जो है इन्फॉर्मेशन वापस से उस कंट्री के अंदर भेजी जाएगी और फिर उसके बाद वहाँ पर उस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर उस बंदे को अरेस्ट किया जाएगा। इस तरीके से ये चीज़ें चलती हैं। नाउ इंटरपोल नोटिस मैंने आपको बताया, इसके अंदर बहुत सारे नोटिस देखने को मिलते हैं। अभी जो मेहुल चौकसी वाला केस हुआ है उसको येलो नोटिस के अगेंस्ट में अरेस्ट किया गया है। येलो नोटिस किसके लिए होता है, मिसिंग पर्सन के लिए। कोई पर्सन मिसिंग है, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट हम लोग ये नोटिस चार्ज कर सकते हैं। उसके साथ इसी इंटरपोल के अंदर एक रेड नोटिस भी होता है, ब्लू नोटिस भी होता है, ब्लैक नोटिस होता है। रेड नोटिस वांटेड पर्सन्स के लिए होता है, ब्लू नोटिस एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहिए होती है तो उसके लिए होता है, ब्लैक नोटिस अनआइडेंटिफाइड बॉडीज़ के लिए होता है, ग्रीन नोटिस वार्निंग देने के लिए होता है, ऑरेंज नोटिस इमिनेंट थ्रेट के लिए होता है, धमकियां वगैरह। उसके बाद आप कह सकते हो पर्पल नोटिस मोडस ऑपरेंडी के लिए होता है, Interpol UN security council special notice, ये एक स्पेशल नोटिस है, ठीक है, जो कि ग्रुप्स और इंडिविजुअल सब्जेक्ट जो है यूएनएससी जो सैंक्शंस होते हैं उसके रिगार्डिंग यहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आपको ध्यान रखना है बेसिकली कितने नोटिस हैं यहाँ पर, आप कह सकते हो चार ये हो गए, चार ये आठ नोटिस देखने को मिलते हैं हम लोगों को इंटरपोल के अंदर। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो हुआ क्या है, न्यूज़ के अंदर क्यों है, क्योंकि ये न्यूज़ में बहुत पहले आ चुका है, ठीक है, इसको हम बहुत पहले लॉन्च कर चुके हैं, लेकिन अब न्यूज़ के अंदर क्यों है, क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने आप कह सकते हो एक हाई लेवल की मीटिंग हुई है, उसको चेयर किया है और वहाँ पर बोला कि जो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है इसको एक तरीके से रिव्यू किया जाए, इसको वापस से देखा जाए। नाउ क्वेश्चन ये होता है कि ये नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है क्या? ये पहले भी न्यूज़ में रह चुका है। तो पहले क्यों न्यूज़ में रह चुका है? क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने, आपको मालूम होगा पिछले साल जो सेवेंटी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे था, ध्यान से सुनना ये रिपब्लिक डे नहीं है, इंडिपेंडेंस डे है, तो उस पर अनाउंस किया था, उस पर एक तरीके से स्पीच दी थी और तीन चीज़ों के ऊपर काफ़ी बड़ा फोकस किया था। एक तो हमारी कंट्री के अंदर नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन होगा, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या थी? दूसरी चीज़ ये थी कि साइबर सिक्योरिटी पॉलिसीज़ आएंगी, साइबर थ्रेट देखने को मिलते हैं, साइबर अटैक देखने को मिलते हैं, तो उनसे किस तरीके से बचाया जा सकता है। तीसरी चीज़ के ऊपर बात किया था कि आप कह सकते हो गाँव-गाँव के अंदर लगभग जो है छः लाख गाँव के अंदर फाइबर का कनेक्टिविटी दिया, दिया जाएगा, यानी कि मतलब जो नेट है एक हाई स्पीड का नेट प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये तीन चीज़ें अनाउंस करी गई थी पिछले साल, ओके, इंडिपेंडेंस डे पर। तो इसके बारे में हम पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं जब ये सारी चीज़ें अनाउंस करी गई थी, क्योंकि इस चैनल पर जो द हिंदू का वीडियो है वो एक साल से ज़्यादा हो चुका है, रेगुलर अपलोड हो रहा है, और जो ये डेली करंट अफेयर का वीडियो है इसको भी छः सात महीने हो चुके हैं, रेगुलर अपलोड हो रहा अपलोड हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर सारे डिस्कशन करते हैं। नाउ यहाँ पे क्या है, नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के बारे में अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा एक डिजिटलाइज हेल्थ सिस्टम है। यहाँ पर आपको चार मेन फीचर्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको एक हेल्थ आईडी मिलेगी, पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड्स होंगे उसके अंदर, डिजी डॉक्टर होगा, डिजी डॉक्टर मतलब डिजिटलाइज डॉक्टर, एक तरीके से आपको पास वो सारी उसके कॉन्टैक्ट्स वगैरह होंगे, नंबर होंगे, इन्फॉर्मेशन होगी, आपको टेलीफोन के थ्रू जो है सारी ट्रीटमेंट मिल जाएगा। उसके साथ साथ हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री भी इसके अंदर देखने को मिल जाती है। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे, उसके बाद यहाँ पे कोशिश ये करी जा रही है कि हम लोग इसको अंदर ई फार्मेसी को भी इंक्लूड करें, जो टेलीमेडिसिन सर्विसेज हैं उसको भी इंक्लूड करें, मतलब फ़ोन के थ्रू, टेलीफोन के थ्रू पूरी तरह से कंसल्ट कर लेना, ट्रीटमेंट कर लेना, मेडिसिन के बारे में सब कुछ जान लेना। तो ये चीज़ें भी हम लोग जल्द से जल्द इसी नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के अंदर शुरू करेंगे। नाउ क्वेश्चन ये आता है कि जो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है इसको इंप्लीमेंट कौन करता है? इसको इंप्लीमेंट करा गया है एनएचए के द्वारा, यानी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के द्वारा इंप्लीमेंट करा गया है। और जो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है ये ministry of health and family welfare के अंडर में आती है। नाउ नेशनल हेल्थ अथॉरिटी अगर हम बात करें तो ये इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है, ठीक है, आयुष्मान भारत की, यानी आपको मालूम होगा हमारे कंट्री में एक और इनिशिएटिव है आयुष्मान भारत, तो उसको भी यहाँ पर नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ही इम्प्लीमेंट करता है। नाउ ये जो प्लेटफॉर्म है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन, ये अवेलेबल होगा एक ऐप या वेबसाइट फॉर्म में, ठीक है। आपको वेबसाइट मिल जाएगी, उसमें आप अपनी डिटेल्स वगैरह डाल सकते हो, देख सकते हो। उसमें डॉक्टर्स के आप कह सकते हो डिजी डॉक्टर्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, मतलब डिजिटलाइज डॉक्टर्स, उसमें डॉक्टर्स की इन्फॉर्मेशन होंगी पूरे जो है कंट्री से, ठीक है, सारे डॉक्टर्स होंगे जो कि एनरोल करेंगे अपने आप को, अपनी डिटेल्स देंगे, अपने कॉन्टैक्ट नंबर्स देंगे, जो चाहता होगा डॉक्टर वो अपना कॉन्टैक्ट नंबर देगा, जिसकी मर्जी नहीं होगी वो ना दे।
ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ये पूरी तरह से ऑप्शनल रहने वाला है। और हॉस्पिटल्स हो गए, डॉक्टर्स हो गए, ये सब अपनी डिटेल्स प्रोवाइड करवाएंगे पूरी तरह से ऐप के ऊपर, जिससे कि हम लोग ये जो हेल्थ सिस्टम है ना, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने वाले हैं। नाउ ये जो हेल्थ आईडी है, जो ये नेशनल हेल्थ आईडी है, बेसिकली ये क्या है, ये आपको पूरा का पूरा भंडार देखने को मिलेगा। आपका जो ये आईडी बनेगी इसके अंदर आपका सारी जानकारी हो जाएगी, एक तरीके से सारी हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपकी होने वाली है। आपको क्या बीमारी हुई है पहले, क्या चीज़ की दिक्कत है आज के टाइम पर, कौन सी दवाई चल रही है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस हेल्थ आईडी के अंदर आपकी रिकॉर्ड कर ली जाएगी। ओके, हर इंडियन की यहाँ पर ही आप कह सकते हो रिपोजिटरी हो जाएगा, जितने भी हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होगी किसी पर्टिकुलर पर्सन से, वो हेल्थ आईडी के अंदर इंक्लूड कर दी जाएगी। नाउ बहुत सारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स भी हैं, जैसे कि हॉस्पिटल से हेल्थ केयर आपको मिलता है, लेबोरेटरीज हो गया, insurance companies, online pharmacies, telemedicine firms, ये सब भी पार्टिसिपेट करेंगे हेल्थ आईडी सिस्टम के अंदर। ठीक है, उसके साथ साथ यहाँ पर करना क्या होगा, देखो हर एक पेशेंट अगर कोई भी चाहता है अपने हेल्थ रिकॉर्ड्स को रखना कि मुझे क्या क्या दिक्कत है क्या नहीं है, जिससे कि क्या होगा ना, अगर आपको कोई इलाज कराने जाना है तो आप पूरा का पूरा अपना ये हेल्थ रिकॉर्ड दिखा सकते हो दूसरे डॉक्टर को, वो डॉक्टर आराम से ये सारी चीज़ें देख लेगा, आपको देख लेगा, अच्छी तरीके से पहचान लेगा क्या डिजीज़ रह चुकी हैं, क्या डिजीज़ नहीं रह चुकी हैं, आपने कौन कौन सी मेडिसिन पहले ली हैं। ठीक है, सब चीज़ें देखने के बाद क्या होगा, जो ट्रीटमेंट होगा वो काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो जो जितने भी पेशेंट्स होंगे अगर उनके पास हेल्थ रिकॉर्ड्स अवेलेबल होगा तो कैसे क्रिएट करना है, अगर वो चाहते हैं, सॉरी चाहते हैं अपना हेल्थ रिकॉर्ड बनाना, सबसे पहले उनको एक यूनिक हेल्थ आईडी क्रिएट करनी पड़ेगी। उसमें बेसिक सी डिटेल चाहिए, आपका मोबाइल नंबर और आधार नंबर चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पर यह हेल्थ आईडी बनवा दी जाएगी, simple. Okay, now health ID के बारे में एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पर दो डेफिनेशन बेसिकली डाल दी है। एक मैंने यहाँ पर एक और दिया है, क्या है ये डिजिटल फॉर्मेट होता है जहाँ पर आपकी सारे का सारा हेल्थ रिलेटेड इंफॉर्मेशन का एक पूरा भंडार होगा। इससे क्या होगा, आपको हेल्थ सर्विस जो है काफ़ी ईजिली, इफेक्टिवली, ट्रांसपेरेंसी वे में मिलेगी, क्योंकि आपका ऑलरेडी बहुत सारा रिकॉर्ड्स तैयार है, ज़्यादा रिसर्चेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, नाउ उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में। यहाँ पर बात करी गई है करेंसी स्वैप की। इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। क्या होता है करेंसी स्वैप, डिस्कस करेंगे। हुआ क्या है, बांग्लादेश की सेंट्रल बैंक ने अप्रूव किया है 200 मिलियन डॉलर का currency swap facility towards Sri Lanka. मतलब कि श्रीलंका को बांग्लादेश 200 मिलियन डॉलर तक पैसा प्रोवाइड करवाने वाला है। और यहाँ पे बांग्लादेश को ज़रूरत भी है, क्योंकि बांग्लादेश जो है आज के टाइम पर फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस के अंदर जूझ रहा है। फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस का मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो सारी कंट्रीज़ के पास आज के टाइम पर डॉलर कॉमन होता है, ठीक है, डॉलर ही सबसे ज़्यादा होता है। नाउ मतलब यहाँ पर आपको श्रीलंका के अंदर डॉलर्स वगैरह कम देखने को मिलेंगी, मतलब कम हो रहे हैं, ठीक है, कम हो चुके होंगे। तो ये एक्स फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस देखने को मिला है, तो उसी की वजह से बांग्लादेश इतना अमाउंट प्रोवाइड करवा रहा है। नाउ ये जो करेंसी स्वैप है, ये जो वर्ड स्वैप है ना, इसका मतलब होता है एक्सचेंज। अब एक्सचेंज कैसा होगा, मतलब क्या होगा, हम लोग श्रीलंका से क्या एक्सचेंज करेंगे। देखो बांग्लादेश क्या करेगा, डॉलर्स देगा, 200 मिलियन डॉलर्स जो है श्रीलंका को देगा।
ठीक है, उसके बदले में आने वाले टाइम पे जब यहाँ पे ये लोन चुकाना होगा तो श्रीलंका क्या कर सकता है, उसमें अपनी श्रीलंका की खुद की करेंसी वो दे सकता है। तो ऑब्वियस सी बात है, अपनी कंट्री के अंदर अपनी खुद की करेंसी होती है तो श्रीलंका जो है इसको आराम से लोन को चुका सकता है। क्वेश्चन ये है कि उनके पास डॉलर की इस समय कमी है, ठीक है, तो डॉलर यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहा है बांग्लादेश। मतलब यहाँ पे आपको करेंसी स्वैप का मतलब समझना है, स्वैप का मतलब एक्सचेंज करना, कि आज बांग्लादेश के पास डॉलर है तो वो डॉलर आप कह सकते हो बांग्लादेश के पास डॉलर है, दूसरा श्रीलंका के पास डॉलर नहीं है लेकिन श्रीलंका को जरूरत है तो श्रीलंका यहाँ पर बांग्लादेश से ले रहा है। ओके, अब यहाँ पे इन फ्यूचर अगर यहाँ पे बांग्लादेश को ज़रूरत होगी तो इस एग्रीमेंट में ये होता है, अगर इन फ्यूचर बांग्लादेश को इस पैसे की ज़रूरत होगी तो यहाँ पर श्रीलंका के ऊपर ये प्रेशर नहीं है कि इसको डॉलर ही रिटर्न करना है, या अपनी करेंसी भी रिटर्न कर सकता है। सिंपल, यह फंडा होता है करेंसी स्वैप का। नाउ यहाँ पर मैंने आपको बता दिया ये जो अमाउंट है वो श्रीलंकन रुपीज़ में वापस से रिपीट किया जाएगा। क्यों यहाँ पे हो रहा है? क्योंकि श्रीलंका के अंदर जो है फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। नाउ यहाँ पे एक क्वेश्चन होता है, वो यार ये जो बातें हैं ये सब, ये बांग्लादेश के लिए एक अनयूजुअल नहीं है एक तरीके से, मतलब बांग्लादेश ऐसी कंट्री हो गया जो कि लोन प्रोवाइड करवा रहा है। अभी तक तो यहाँ पे दूसरी कंट्री से लोन लेता था, दूसरी कंट्रीज इसकी हेल्प कर रही हैं, इनफैक्ट इंडिया काफ़ी हेल्प कर रहा है। नाउ अब अब बांग्लादेश दूसरी कंट्री की हेल्प कर रहा है, ऐसा कैसे हो गया, कैसे पॉसिबल हुआ, तो डिस्कस करेंगे। तो ऐसा यहाँ पर पहली बात तो हमें विश्वास ही नहीं हो रहा, बांग्लादेश जो है इस तरीके से फाइनेंशियल असिस्टेंस दे रहा है दूसरी कंट्रीज़ को, चलो दे रहा है, काफ़ी बढ़िया बात है, आगे निकल रही है कंट्री। नाउ अगर हम बात करें तो बांग्लादेश ऑलरेडी बहुत सारे बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं in the form of a financial aid receive करता है इंडिया से और वेरियस कंट्रीज से। लेकिन अगर हम बात करें पिछले 20 सालों के अंदर तो बांग्लादेश की इकॉनमी काफ़ी तेज़ी से ग्रो होती हुई नजर आई है। इनफैक्ट साल 2020 के अंदर Bangladesh is one of the fastest growing economy in overall South East Asian nations, यानी जो सॉरी साउथ ईस्ट नहीं, साउथ एशियन जो कंट्रीज़ हैं उसके अंदर बांग्लादेश एक फास्टेस्ट ग्रोइंग कंट्री हो चुका था साल 2020 के अंदर। इनफैक्ट यहाँ पे मैं आपको डेटा दिखाता हूँ एक, ये बांग्लादेश का डेटा है जिसमें ये बताया गया है साल 2021 की जो आप कह सकते हो इनका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो फोर फोर्टी फोर बिलियन के आस फोर्टी फोर बिलियन डॉलर्स के आसपास का है। तो आप समझ सकते हो यहाँ पर कितना ज़्यादा इस कंट्री ने अचीव किया है। नाउ जो ये कंट्री है इसने यहाँ पे ये मैनेज किया है किस तरीके से हम लोग पॉवर्टी ख़त्म कर सकते हैं और काफ़ी सारे लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकाला है। इनफैक्ट ये भी बोला जा रहा है अगर हम पर कैपिटा इनकम के फॉर्म में बात करें तो पर कैपिटा के इनकम के फॉर्म में इंडिया को ओवरटेक कर चुका है बांग्लादेश। और ये ऐसा पहली बार हुआ है कि बांग्लादेश इस तरीके की हेल्प कर रहा है दूसरी कंट्रीज़ के साथ, दूसरे कंट्री को हेल्प कर रहा है। तो ये काफ़ी बेटर चीज़ हम लोग देख रहे हैं। कंट्री जो बांग्लादेश है वो अपने आप में काफ़ी हद तक ग्रो होती हुई नज़र आ रही है। नाउ क्वेश्चन ये आता है कि, कि अगर श्रीलंका को पैसा चाहिए था तो श्रीलंका इंडिया के पास क्यों नहीं आया? अगर इंडिया के पास आया था तो इंडिया ने क्या जवाब दिया? तो साल 2020 में जो प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका हैं इन्होंने पहले ही रिक्वेस्ट करी थी भारत से कि हम लोग को एक सॉरी एक वन बिलियन यूएस डॉलर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर पहली बात तो हमने देखो कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया था।
ठीक है, अब यहाँ पे हमने कोई रेस्पॉन्स क्यों नहीं दिया, क्योंकि श्रीलंका ने हमारे साथ ऐसा ही किया था। श्रीलंका ने क्या करा, कोलंबो पोर्ट बना रहा है, ठीक है। कोलंबो पोर्ट पे हम लोग जो है, सॉरी कोलंबो पोर्ट पर ना क्या हो रहा है, जो जापान है, इंडिया है, ये मिलकर एक वेस्ट टर्मिनल पोर्ट बना रहे थे। अब इस पोर्ट को श्रीलंका ने क्या कर दिया, मना कर दिया कि यहाँ पर इंडिया नहीं बनाएगा, ये वेस्ट नहीं बनाने दे रहे, हम ईस्ट वाला बना लो। इंडिया ने बोला नहीं, हमें वेस्ट ही बनाना है, ठीक है। तो आप कह सकते हो जो पहले चीज़ें तय हो चुकी थी कंट्रीज़ के बीच में, वो बाद में एंड वक्त पर आकर श्रीलंका ने उसको मना कर दिया, इंडिया को यहाँ से बाहर निकाल दिया। और इनफैक्ट यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसके बराबर में दूसरी जगह पर चाइना अपने प्रोजेक्ट्स लगा रहा है, तो चाइना को यहाँ पर कुछ नहीं बोला। क्यों? क्योंकि चाइना से बहुत सारा लोन ले रखा है श्रीलंका ने। और अगर हम बात करें ओवरऑल तो लगभग पाँच बिलियन डॉलर का लोन ले रखा है आज के टाइम पर श्रीलंका ने, किससे? चाइना से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। तो इंडिया ने भी यहाँ पे मना कर दिया, इंडिया ने यहाँ पर कोई अपना जवाब ही नहीं दिया था, ठीक है। और 2000 जुलाई 2020 की अगर हम बात करें तो RBI, reserve bank of India ने लगभग 400 मिलियन यूएस डॉलर की क्रेडिट स्वैप फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई थी श्रीलंका को। ऐसा नहीं हम लोग नहीं देते हैं, काफ़ी हद तक हेल्प हम लोग पहले भी प्रोवाइड करवा चुके हैं। बस ये है कि इस, इस अरेंजमेंट को हमने आगे नहीं बढ़ाया, आगे ना बढ़ाने की वजह से जो श्रीलंका है वो बांग्लादेश के पास पहुंचा इस पैसे के लिए, इस लोन के लिए। ओके, आई होप आपको यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है ब्लैक बक पॉपुलेशन के बारे में। तो हाल ही में हुआ क्या है, एक सेंसस आया ओडिशा स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के दौरान। उन्होंने ये बताया कि ओडिशा के अंदर जो ब्लैक बक की जनसंख्या है वो डबल हो चुकी है पिछले छः साल में। ग्रेट थिंग, काफ़ी अच्छी बात है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, यहाँ पर काफ़ी अच्छी चीज़ है ये। अगर यहाँ पे आप देख पाओगे ब्लैक बक कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, यहाँ पर साफ नहीं दिख रहा तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर ज़रूर साफ दिखाई देगा। तो ये एक तरीके से हिरन की तरह आप कहोगे, ठीक है, एंटीलोप वगैरह, एंटीलोप इसको हम लोग बोलते हैं। ना उसका साइंटिफिक नेम क्या है? ना ये जो ब्लैक बक है इसका साइंटिफिक नाम याद रखना है, इसका साइंटिफिक नेम है एंटीलोप सर्विकैप्रा। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नाउ अगर हम बात करें, ये एक इंडियन एंटीलोप है, इसकी प्रजातियां आपको बहुत सारी देखने को मिलेंगी, आ, इंडिया के अंदर, नेपाल के अंदर देखने को मिलती हैं। लेकिन ये वाला जो खासकर ब्लैक बक है ये आपको राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, ओडिशा, इन सारी जगह पर देखने को मिल जाता है। इसको ग्रासलैंड का एपिटोम बोला जाता है, यानी कि काफ़ी हद तक यहाँ पर ग्रासलैंड पर इसको देखने को मिलता है ये वाला जानवर। उसके बाद दुनिया में चीता के बाद ये अगला सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट जानवर है क्या? ब्लैक बक, यानी काफ़ी तेज भागने वाला है चीता के बाद दुनिया में। ओके, नाउ ब्लैक बक एक ड्यूरनल एंटीलोप है, मतलब कि ये पूरे दिन भर जो है पूरी तरह से एक्टिव रहता है, पूरी एनर्जाइज रहता है। उसके बाद जो है इस एनिमल को डिक्लेयर कर रखा है एज अ स्टेट एनिमल, राज्य एनिमल यहाँ पर बना रखा है। कौन कौन से राज्यों ने? पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश ने यहाँ पर इसको स्टेट एनिमल डिक्लेयर कर दिया है। कल्चरल इंपॉर्टेंस की बात करें तो ये जानवर बहुत लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हिंदुइज्म के लिए इसको एक प्योर सिंबल माना जाता है। जो इस जानवर की स्किन है या फिर इसके जो सींग है ना, उसको काफ़ी पवित्र माना जाता है।
हिंदुइज्म में। और बुद्धिज्म में अगर हम बात करें तो ये जो एंटीलोप है ये सिंबल है गुड लक का, मतलब ये जानवर को देख लिया भाई ये गुड लक है एक तरीके से। इसके प्रोटेक्शन स्टेटस के बारे में अगर हम बात करें तो देखो इसको अभी लीस्ट कंसर्न के एरिया में डाल रखा है, बस इतना सा ध्यान रखो, मतलब कि मतलब ज़्यादा इसमें खतरा वाली बात नहीं है, इसकी पॉपुलेशन अच्छी खासी है हमारे पास, ठीक है, कोई इतनी जल्दी यहाँ पे ख़त्म नहीं होने वाला, पॉपुलेशन है, इसकी पॉपुलेशन बड़ी है, काफ़ी अच्छी बात है। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें थ्रेट्स की, तो इन जानवरों को परेशानी किस किस चीज़ से है। हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन, ठीक है, जो हमारा एक तरीके से आप देख पाओगे किस तरीके से चीज़ें बदलती जा रही आ रही है। डिफॉरेस्टेशन, पेड़ वगैरह काट दिए जा रहे हैं, नेचुरल कैलेमिटीज़ आ रही हैं, इलीगल हंटिंग हो रही है, तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। अवैध तरीके से हंटिंग हो जाती है, ठीक है, मार दिया जाता है, शिकार हो रहा है, तो इस वजह से इन सारे जानवरों की जान जा रही है, ठीक है, इन एंटीलोप्स की। नाउ आप कह सकते हो बहुत सारे प्रोटेक्टेड एरियाज भी हैं, जैसे कि वेलावदर ब्लैक बक सेंचुरी जो कि गुजरात के अंदर है, यह प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड एरियाज के अंडर में आती है। उसके बाद point Calimere wild life sanctuary Tamil Nadu के अंदर है, ये भी प्रोटेक्टेड एरियाज के अंडर में आती है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, साल 2017 में उत्तर प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट ने अप्रूव किया कि हम लोग एक ब्लैक बक कंजर्वेशन रिजर्व बनाएंगे, जिसमें क्या होगा, जो ये ब्लैक बक है इनको प्रोटेक्ट करने की बात करी गई थी। ओके, नाउ अगर हम बात करें, हमने देखा ओडिशा के अंदर इसकी पॉपुलेशन बड़ी है, तो हम बात करते हैं ब्लैक बक की क्या सिचुएशन है आज के टाइम पर ओडिशा के अंदर। सबसे पहले ब्लैक बक को ओडिशा के अंदर कह सकते हैं कृष्णासरा मृगा बोला जाता है, मुर्गा नहीं मृगा बोला जाता है। ओके, नाउ ये जो ब्लैक बक है ये सीमित है काफ़ी सारी जगह पर, जैसे कि बलूखंड कोणार्क कोस्टल प्लेन हो गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि पुरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, बलीपदर भेटनोई एंड एडजेसेंट एरियाज जो कि गंजम डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। तो यही दो तीन जगह पर आपको ये एंटीलोप देखने को मिल जाता है, ये ब्लैक बक देखने को मिल जाता है। इसका लेटेस्ट सेंसस ये बताता है कि साल 2011 में इसकी जो जनसंख्या है वो 2100 के आसपास हुआ करती थी। अब यहाँ पे जो लेटेस्ट सेंसस है उसमें तिहत्तर सौ के आसपास है, मतलब 7000 को क्रॉस कर चुकी है, जो कि सबसे अच्छी बात है। नाउ काफ़ी कुछ इंप्रूवमेंट हुआ है, किस तरीके से लोगों ने काफ़ी प्रोटेक्ट किया है, जो भी लोकल पर्सनस हैं, ठीक है, उन्होंने जो फॉरेस्ट स्टाफ है, लोकल पीपल है, उन्होंने काफ़ी हद तक प्रोटेक्शन दी है इन जानवरों को, तभी जाकर इनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे कुछ और एंटीलोप्स हैं जो कि हमारे इंडिया के अंदर देखने को मिलते हैं, वो सारे नाम बताए, जैसे कि बारहसिंगा हो गया, स्पॉटेड डियर हो गया, संबर डियर हो गया और हिमालयन सीरो हो गया, ये काफ़ी हद तक न्यूज़ के अंदर देखने को मिलता है। नीलगिरी तार हो गया, ठीक है, हिमालयन तार, गैजल, तो ये सारे जानवर हैं, मतलब ये सब एंटीलोप्स की कैटेगरी के अंडर में आते हैं जो कि अलग अलग नाम के द्वारा जाने जाते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल में बात करी गई एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी की, आपको आप जो है इस आर्टिकल को हिस्ट्री से भी रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे बात करी गई है बेगम सुल्तान जहाँ के बारे में, तो हाल ही में इनकी डेथ एनिवर्सरी को ऑब्जर्व किया गया है। नाउ ये कौन थी, इनके बारे में हम बात करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाता है। ये एक फिलेंथ्रोपिस्ट थी एक तरीके से, जो डोनेट करे मनी वगैरह, काफ़ी डोनेशन में बिलीव रखती थी, प्रोलिफिक राइटर थी, काफ़ी कुछ लिखा है इन्होंने, फेमिनिस्ट थी, फीमेल के लिए काफ़ी कुछ सोचती थी, साथ ही साथ सबसे पहली बात इक्वालिटी के ऊपर ध्यान देती थी कि इक्वालिटी होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि जो मेल को ही काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंस मिले, इक्वालिटी होनी चाहिए, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इस पर विश्वास रखती थी। और विमेन एम्पावरमेंट का एक सबसे बड़ा सिंबल थी, ठीक है, विमेन को आज के टाइम पर पावर देने वाली एक और लौती औरत यहाँ पे अगर हम बात करें। उसके बाद ये पहली चांसलर थी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की, तो ध्यान रखना यहाँ पे आप इनका पिक्चर देख सकते हो। नाउ बात करें, इनका जन्म हुआ था 1858 में भोपाल के अंदर, और भोपाल को काफ़ी हद तक रूल किया था इन्होंने। और ये आप कह सकते हो लास्ट बेगम थी जो कि भोपाल के ऊपर रूल किया था, भोपाल के ऊपर राज किया था, ठीक है। जो इन्होंने रूल कब तक, कब से कब तक किया, 1909 से लेकर 1926 तक रूल किया। फिर उसके बाद इनके लड़के ने रूल किया, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि फोर्थ फीमेल रूलर बन चुकी थी ये भोपाल की। और साथ ही साथ इन्होंने बहुत सारी म्यूनिसिपैलिटी सिस्टम को बनाया, बहुत सारी म्यूनिसिपल इलेक्शंस लेकर आई ये, और अपने लिए पैलेस बनवाया, बहुत कुछ यहाँ पे किया था, बहुत कुछ कंस्ट्रक्शन करी इन्होंने। साथ ही साथ जो पब्लिक हेल्थ है उसको इम्प्रूव किया, साफ सफाई के ऊपर काफ़ी सारा ध्यान दिया, वाटर को सप्लाई किया रहा पूरे सिटी के अंदर, ठीक है। वैक्सीनेशन के ऊपर इन्होंने काफ़ी हद तक ध्यान दिया था, मतलब कि काफ़ी कुछ इन्होंने किया है पूरी सोसाइटी के लिए। एक फेमिनिस्ट आइकन इनको बोला जाता है। फेमिनिस्ट आइकन जो पैट्रियार्की होती है, मतलब कि अगर हम बात करें जो मेल है आज के टाइम पर, मेल को काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंस दिया जाता है, मेल जो है डोमिनेट करता है, मेल को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है, फीमेल को हम कुछ समझते नहीं है। तो वो चीज़ इनके दिमाग में नहीं थी, इनके दिमाग में ये थी कि इक्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर इनका ये एक सबसे बड़ा मोटिव था। साथ ही साथ इन्होंने एक मीटिंग हॉल बनवाया था लेडीज़ के लिए, लेडीज़ को काफ़ी ज़्यादा आगे रखती थी, ठीक है। लेडीज़ के लिए लाहौर के अंदर हॉल बनवाया था 1913 में, आपका हुआ पाकिस्तान में, तो भाई ये 1913 है, पहले कोई इंडिया पाकिस्तानी था, सब एक था, ठीक है। अब यहाँ पे आप यहाँ पे आप बात आ रही है, इन्होंने एक एग्जीबिशन भी ऑर्गेनाइज किया था, जैसे जिसका नाम दिया गया नुमाइश मसूनत ई हिंद करके नाम दिया गया। उसके बाद यहाँ पर भोपाल के अंदर ये नुमाइश लगाई गई थी ताकि जो वेमेन वगैरह हैं उनको प्रमोट किया जा सके, उनकी हैंड क्राफ्ट्स वगैरह को प्रमोट किया जा सके। फिलेंथ्रोपिस्ट थी, जैसे मैंने आपको बताया, डोनेशन वगैरह में काफ़ी हद तक बिलीव रखती थी। इन्होंने सुल्तान जहां एंडोमेंट ट्रस्ट बनवाया था, जहां पर तीन लाख रुपए आप कह सकते हो, तीन लाख रुपए से मदद करी थी जो उन बच्चों की जिनको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी। साथ ही साथ फंड करती थी मदरसा को, कहाँ पर, देवबंद यूपी के अंदर, ठीक है। उसके साथ साथ और भी बहुत सारी जगह पर इन्होंने फंड किया। इंस्टीट्यूशंस बनवाए बहुत सारे, जैसे कि लेडी हार्डिंज मेडिकल कॉलेज हो गया, और यहाँ पे जो दिल्ली के अंदर है, ठीक है, अपना आप कह सकते हो और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉलेजेस थे बॉम्बे कलकत्ता में, ठीक है। इन सभी कॉलेजेस के अंदर बहुत बड़ा डोनेशन दिया था इन्होंने, बहुत सारे डोनेशंस ये देती रहती थी। एजुकेशनल थी, हमने बात करी है, ऑथर भी थी, इन्होंने लगभग इकतालीस बुक लिखी हैं, एग्जैक्टली ट्रांसफ़र करी हैं इंग्लिश बुक से उर्दू के अंदर काफ़ी हद तक ट्रांसफ़र किया है, ठीक है। एक बुक सबसे पॉपुलर है दर्श ए हयात करके, ठीक है, जो कि एजुकेशन के ऊपर है या फिर यंग गर्ल्स के ऊपर यहाँ पर लिखी गई है। उसके बाद यहाँ पर जो सिलेबस वगैरह है उसको रिवैम्प किया इन्होंने, जैसे कि English, Urdu, arithmetic, home science, craft वगैरह, ये सारी चीज़ें सुल्तानिया स्कूल के अंदर उन्होंने ये सारी चीज़ें चालू करी थी। सुल्तानिया स्कूल जो कि इनके द्वारा शुरू किया गया था, फिर उन्होंने ये सारे सब्जेक्ट्स उस स्कूल के अंदर ऐड करे। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इन्होंने एक नर्सिंग स्कूल स्कूल शुरू किया था जिसका नाम था लेडी मिंटो नर्सिंग स्कूल। उसके बाद इन्होंने फर्स्ट वुमेन चांसलर आप कह सकते हो ये बन चुकी थी कहाँ की, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की। उसके बाद डेथ यहाँ पे बात करी गई है, 12 मई 1930 में इनकी डेथ हो गई थी। नाउ उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। यहाँ पे बात करी जा रही है सेहत ओपीडी पोर्टल के बारे में। तो जो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, इन्होंने लॉन्च करा है services e health assistance tele consultation, यानी आप कह सकते हो कि टेलीफोन के थ्रू, ऑनलाइन माध्यम के थ्रू आप अपना इलाज करा सकते हो। किसके लिए है ये? आर्मिंग आर्म्ड फोर्स पर्सनल के लिए, जो भी आर्मी वाले पर्सनस हैं या फिर जो अनुभवी काफ़ी सारे लोग हमारे पहले हैं या फिर उनकी फैमिलीज़ हैं, तो उनके लिए यहाँ पर ये टेलीमेडिसिन सर्विसेज लाई गई हैं, जो टेलीफोन के थ्रू ये मेडिसिन की सारी सर्विसेज दी जाएंगी। डॉक्टर जो है उनसे बातचीत करेंगे और टेलीफोन के थ्रू यानी कि घर बैठे बैठे उनका ट्रीटमेंट किया जाएगा। तो इस तरीके का यहाँ पे ये पोर्टल है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ओके, और जहाँ पे ज़्यादा यहाँ पर और कुछ भी नहीं है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल में एक और इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में बात करी गई है, इनका नाम है लॉरेंस डेस्कार्स। यहाँ पे आप इनका पिक्चर देख सकते हो। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि आप कह सकते हो आर्ट हिस्टोरियन और क्यूरेटर लॉरेंस डेस्कार्स ये पहली वेमेन बन चुकी हैं, ध्यान रखना फर्स्ट वेमेन बन चुकी हैं जिनको अपॉइंट किया है लॉवर का प्रेसिडेंट। लॉवर क्या है आगे हम बात करेंगे। तो लगभग आप कह सकते हो लॉवर की जो इतिहास है वो 228 साल पुराने का है, लेकिन 228 साल में पहली बार पहली महिला को जो है अपॉइंट किया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाता है, लॉरेंस डेस्कार्स, आपको ये नाम रट लेना है। नाउ लॉवरे है क्या? ये देखने को मिलेगा दुनिया का एक सबसे बड़ा आर्ट म्यूजियम है जो कि पेरिस के अंदर आपको देखने को मिलेगा। सीन जो रिवर है उसके राइट बैंक पर ये लोकेटेड है। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये जाना जाता है मोनालिसा के पेंटिंग्स। देखो मोनालिसा के बारे में सबने सुना होगा, तो मोनालिसा पेंटिंग वहाँ पे देखने को मिली है, ठीक है, जो कि बनाई गई थी एक Italian artist Leonardo da Vinci के द्वारा। ओके, नाउ 2007 से लेकर 2014 के बीच में अगर हम बात करें, जो डेस्कार्स हैं ये एक लीडिंग लीडिंग फिगर मानी जाती थी जिन्होंने लॉवर अबू धाबी को सेटअप किया था, कहाँ पर, यूएई की कैपिटल में। ओके, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, तो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी इनके बारे में ध्यान रखना। और जो है इसी के साथ हम लोग करते हैं अपने लेक्चर को समाप्त। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। यहाँ पर हमने सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस कर लिए हैं। इसी तरीके से हम लोग डिटेल में सारे आर्टिकल डिस्कस करते हैं। यूपीएससी हो चाहे और भी वेरियस एग्जाम हो, सभी के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो हो जाता है। ओके नाउ गाइज, अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया है, वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम्स होती हैं तो अगेन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा इंस्टाग्राम का लिंक है, वहां पर जाकर फॉलो कर सकते हो और अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं मुझसे पूछ सकते हो। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you.